पुलिस परिवार की उम्मीदों की अर्थी का तर्पण करने निलंबित सिपाही संजीव झा bhilai से पैदल यात्रा कर शिवनाथ नदी पहुँचे, जहाँ उन्होंने अपना मुंडन कराने के बाद कहा कि जिस तरह से मेरे सिर के बाल गिरे हैं, उसी तरह पुलिस परिवार के वोट भी गिरेंगे।
कांग्रेस के घोषणा पत्र में पुलिस एवं उनके परिवार के लिए किए गए वादों को पूरा न होने का आरोप लगाते हुए durg जिले के निलंबित सिपाही संजीव झा ने घोषणा पत्र की अर्थी निकालते हुए bhilai से पैदल यात्रा कर शिवनाथ नदी पहुंचकर तर्पण किया। वहीं उन्होंने अपने बालों का मुंडन कराते हुए यह भी कहा कि जिस तरह से उनके बाल गिर रहे हैं, आने वाले चुनाव में साढ़े चार साल के करीब पुलिस परिवार के वोट भी कांग्रेस को नहीं मिलेंगे, जिसका खामियाजा कांग्रेस को भुगतना पड़ेगा। निलंबित सिपाही संजीव झा इसके पूर्व भी किट पेटी को सर पर लेकर अपना विरोध प्रदर्शन कर चुके हैं, जिसके चलते उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। बता दें कि कई मांगों को लेकर लगातार संजीव झा अपना विरोध प्रदर्शन राज्य सरकार और पुलिस के बड़े अधिकारियों के खिलाफ करते आ रहे हैं। इसी कड़ी में आज शिवनाथ नदी में पहुँच घोषणा पत्र की अर्थी नदी में तर्पण कर अपना आक्रोश जताया। इस संबंध में उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी।
अट्ठारह में जो घोषणा पत्र भूपेश बघेल जी जब प्रदेश अध्यक्ष थे जो जारी किया था, उसमें पुलिस सुधार नामक जो दस बिंदु थे उसके संबंध में आज यात्रा थी, पद यात्रा थी, विश्वासघात पद यात्रा। और जो भूपेश से भरोसा का नारा दिया गया था, तो संयुक्त पुलिस परिवार की तरफ से एक नारा दिया गया था, भूपेश है तो निराशा है। ये नारे के साथ आज मैं सेक्टर नाइन से लेके शिवनाथ नदी तक घोषणा पत्र लेके आया, घोषणा पत्र की अर्थी लेकर आया और यहाँ आकर पुलिस वालों की जो उम्मीद उम्मीद थी जो उस घोषणा पत्र से, आज मैंने उसको आकर तर्पण किया है। दो हज़ार अठारह में जब ये विपक्ष में थे तब बड़े बड़े झूठे झूठे वादे किए थे, हमारे आंदोलन में आए थे और बोले थे कि क्या नाम है, आपकी मांगे सही है, हम सरकार में आएंगे तो पूरा करेंगे। आज पाँच साल गुजर जाने के बाद भी कुछ नहीं किया। उज्जवल दीवान के नेतृत्व में दो हज़ार इक्कीस में आंदोलन हुआ और उसमें उज्जवल दीवान और मुझे राजद्रोह जैसी धाराएं लगा के जेल भेज दी गई। जब ये अपने सिपाहियों को नहीं छोड़ रहे हैं तो ये आम जनता क्या छोड़ते होंगे। मैंने दो हज़ार अठारह का जो घोषणा पत्र इन्होंने गंगा जल लेके कसम खाई थी उसको विसर्जित किया।
ग्रैंड एशियन news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.